सो फ्रेंड्स, मैं अपना मोबाइल अभी यूज़ कर रहा हूं और मेरे मोबाइल के स्क्रीन पे काफ़ी सारे ऐड आने लगते हैं, जिससे मैं काफ़ी परेशान हूं। सो फ्रेंड्स, मैं आज आपको ऐसी सेटिंग के बारे में बताऊंगा जिसे सेटिंग करने के बाद आपके मोबाइल के स्क्रीन पे कोई भी ऐड नहीं आने वाला है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग को हम समझते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको तीन से चार सेटिंग बताऊंगा जिससे आपका प्रॉपर तरीके से आपके मोबाइल में जो एड्स आते हैं वो क्लोज हो जाए। तो सिंपल से आपने सबसे पहले मैं क्रोम ब्राउजर को ओपन करता हूँ। सिंपल से अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन करेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा नीचे में, आपको सेटिंग्स ऑप्शन, जब आप सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो नीचे में जब आएंगे तो यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे साइट सेटिंग का ऑप्शन, सिंपल सा साइट सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप नीचे में आएंगे। नीचे में आपको एक अच्छा खासा सेटिंग देखने को मिल जाएगा जो आपको काफ़ी परेशान करता होगा। यहाँ पे आप देखेंगे popup and redirect, simple सा इस पर आपको क्लिक करना होगा।
यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा पॉपअप्स जो है यहाँ पे इनेबल्ड है, तो इसको डिसेबल्ड कर दीजिए। डिसेबल्ड करने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना होगा और बैक आने के बाद एक और आपको सेटिंग करनी होगी इंस्ट्रक्शन एड्स का। सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे भी इसको डिसेबल्ड आप कर देंगे। डिसेबल्ड करने के बाद यहाँ से बैक आएंगे।
ये सेटिंग क्रोम ब्राउज़र की आपको जो है कंप्लीट हो चुका है। अब चलते हैं मोबाइल की सेटिंग में और मोबाइल की सेटिंग में समझते हैं क्या सेटिंग आपको करनी है। सो गाइस, आपको थर्ड सेटिंग जो करना है, सिंपल से अपने सेटिंग को ओपन करेंगे। अपने मोबाइल की सेटिंग को आप ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपको नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद आपको गूगल देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल से आप गूगल पे टाइप करेंगे। जब आप गूगल पे टाइप कर लोगे तो यहाँ पे थोड़ी सी आप वेट करें और यहाँ पे जो है आपका ईमेल आईडी वगैरह शो हो जाएगा। तो सिंपल से अपना नेट कनेक्शन जो है आपको ऑन रखना है। अब नीचे में जब आएंगे, नीचे में आपको एक शो हो रहा होगा एड्स। सिंपल सा फर्स्ट सेटिंग मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे एड्स पे। जब आप यहाँ पे एड्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फर्स्ट में मिल जाएगा रीसेट एडवर्टाइजिंग आईडी। सिंपल से इस पर आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद यहाँ से कन्फर्म कर लेना होगा। तो यहाँ से जो भी आपका जो एडवर्टाइजिंग आईडी है यहाँ से रिसेट हो जाएगा। सेकेंड में आएंगे, यहाँ पे डिलीट एडवर्टाइजिंग आईडी, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो है यहाँ से एडवर्टाइजिंग आईडी को क्या करेंगे, यहाँ से डिलीट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे डिलीटेड हो चुका है। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। ये सब सेटिंग जो है कंप्लीट हो चुकी है। फिर से आपको ईमेल आईडी में ही अपना क्या करना है, मैनेज योर गूगल अकाउंट पे आपको क्लिक करना होगा। तो सिंपल सा मैं इस पर क्लिक करूँगा। इसके बाद पर्सनलाइज मिल जाता है और यहाँ पे आपको डेटा प्राइवेसी मिल जाती है। सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद जितने भी आपने ईमेल आईडी से जिसे परमिशन दिया हुआ है तो वो चीज़ यहाँ पे शो होगा। तो सिंपल सा नीचे में आएंगे और नीचे में आने के बाद यहाँ से आपको मिल जाएगा पर्सनलाइज एड्स का ऑप्शन, ठीक है। इस पर्सनलाइज एड्स में देखेंगे माई एड सेंटर है, पार्टनर एड सेटिंग है। तो सिंपल सा आपको माई एड सेंटर पे आपको क्लिक करना है। देख सकते हैं यहाँ पे ऑन हो चुका है। तो सिंपल सा यहाँ पे हम क्लिक करके थोड़े से वेट करें। सो गाइस यहाँ पे जो है मैंने इसको ऑन कर लिया है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कुछ नीचे में शो होगा और ऊपर में देखेंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा इसे बंद करने का। यहाँ पे देखिए पर्सनलाइज एड का ऑन है। यहाँ पे सिंपल सा ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे टर्न ऑफ के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो ये जो है आपका यहाँ से ऑफ हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पे बैक आएंगे। सो गाइस इसके बाद अगर आपने गूगल में सारा सेटिंग कर लिया है तो इसके बाद अपने मोबाइल में ऐप आप ढूंढेंगे, ऐप्स, ठीक है। अगर ऐप्स नहीं है तो ऐप्स मैनेजमेंट हो सकता है। तो सिंपल सा मेरे पास ऐप मैनेजमेंट है, सिंपल सा हम इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद जितने भी मेरे मोबाइल में जो है ऐप इंस्टॉल्ड है यहाँ पे शो हो जाएगा। अगर आपके पास कोई भी ऐसा ऐप लग रहा है जो आपके लीगल नहीं है, आपके यूज़ का नहीं है, तो आप उसे इंस्टॉल कर दें, क्योंकि उसमें बहुत सारे एड्स आते रहते हैं। कोई थर्ड पार्टी का एप्लीकेशन हो सकता है। या तो सबसे पहले मैं बेहतर तरीका ये बताने वाला हूँ, अगर आपके पास कोई भी ऐसा ऐप्स जिसका जो लोगो नहीं दिख रहा है ना, जैसे मतलब जैसे मान लो एडियो मैनेजर है, ब्लिंक है, तो सारा का लोगो शो हो रहा है ना, अगर उसमें लोगो शो नहीं हो रहा है तो उस एप्लीकेशन को आप तुरंत जो है अनइंस्टॉल कर दें, क्योंकि वो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होता है और ये बिल्कुल हाइड रहता है, छुपा हुआ रहता है, आपको पता नहीं चलता है। और वो जो ऐप्स है काफ़ी सारा आपको ऐड भेजता है और जो यहाँ पे थर्ड पार्टी होता है आपके मोबाइल भी हैक हो सकता है और आपका प्राइवेसी का भी खतरा है। तो सिंपल सा उसको आप इंस्टॉल कर दें। अगर आपको यहाँ भी नहीं पता चल रहा है तो आप क्या करेंगे, अपने मोबाइल का जो फाइल मैनेजर होता है, सिंपल सा फाइल मैनेजर को ओपन करेंगे। तो सिंपल सा मैंने अपने फाइल मैनेजर को ओपन कर लिया है। यहाँ पे आने के बाद आपको चेक करना है कि मेरा कौन ऐसा एप्लीकेशन है जो इंस्टॉल हो चुका है और जो लीगल नहीं है। सिंपल सा एपीके पे क्लिक करेंगे। अगर आपने कोई भी क्रोम ब्राउज़र से एपीके डाउनलोड किया हुआ है तो उसमें काफ़ी सारे ऐड आते रहते हैं। तो सिंपल सा मेरे पास देख सकते हैं ये दो ऐप यहाँ पे जो इंस्टॉल है एपीके, एक काइन मास्टर है तो काइन मास्टर मैं यूज़ करता हूँ इसलिए मैंने रखा है, कैपकट भी यूज़ करता हूँ थोड़ा बहुत इसलिए रखा है। अगर आप यूज़ नहीं करते हो तो सिंपल सा इस पर क्लिक करके यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा नीचे में, तो यहाँ पे डिलीट के ऑप्शन पे क्लिक करके इसको डिलीट कर लीजिए। सो गाइस इतना काम अगर कर लेते हैं आपके मोबाइल में ऐड आना बंद हो जाएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।